छिंदवाड़ा के बाद बीजेपी दिग्विजय को गढ़ के दिग्विजय के गढ़ कहे जाने वाले Rajgarh में बीजेपी सेंध लगाने की कोशिश में है। ऐसे में मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav आज Rajgarh का दौरा करेंगे। Rajgarh में मुख्यमंत्री वृहद कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करेंगे, साथ ही लोकसभा क्षेत्र की कोर ग्रुप की बैठक में शामिल होंगे। इसके अलावा सारंगपुर में मुख्यमंत्री स्थानीय कार्यक्रमों में भी शिरकत करेंगे। Rajgarh के बाद CM mohan yadav Jabalpur में पीएम मोदी के रोड शो में शामिल होंगे। तो दिग्गी के गढ़ में सेंधमारी की कोशिश अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से की जा रही है। जी मीडिया संवाददाता प्रमोद शर्मा हमारे साथ Bhopal से लगातार बने हुए हैं। प्रमोद, छिंदवाड़ा में तो लगभग लगभग सेंधमारी कर चुकी है भारतीय जनता पार्टी और वहां पर 19 अप्रैल को वोटिंग भी हो जाएगी, लेकिन Rajgarh में क्योंकि तीसरे चरण में चुनाव है तो अब पूरा फोकस भारतीय जनता पार्टी का दिग्गी के गढ़ पर है।
देखिए, ऑपरेशन छिंदवाड़ा के बाद अब मोहन मूव हो गए। ये madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं जिनका मैं नाम ले रहा हूं और मूव करने की बात कर रहा हूं। Rajgarh की तरफ आज फोकस करेंगे वो, क्योंकि madhya pradesh कांग्रेस के दो बड़े दिग्गज नेता हैं, सीनियर नेता हैं, कमलनाथ दूसरे दिग्विजय सिंह, और दोनों की बड़ी जुगलबंदी कही जाती है। अब एक को देखिए पॉलिटिकल झटका देने के बाद, बैक टू बैक 3 से 4 दौरे छिंदवाड़ा करने के बाद, कमलनाथ के करीबियों को, को कांग्रेस से बीजेपी में लाने के बाद, अब Rajgarh की तरफ आप डॉक्टर मोहन मूव करेंगे। पीएम मोदी के दौरे से पहले देखिए सियासत में आग लग सकती है, क्योंकि मोहन Rajgarh पहुंचने वाले हैं। वहां पर वो जनसभा को संबोधित करेंगे, दूसरे बूथ और कोर कमेटी की बैठक को लेंगे। और कांग्रेस पार्टी अलर्ट हो गई है, क्योंकि जब से madhya pradesh के मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav बने हैं, तब से madhya pradesh में आवाजाही वाली सियासत हाई हो गई है, रफ्तार पकड़ ली है। और बीजेपी दावा कर रही है कि पिछले 3 माह में 2 लाख से ज्यादा दूसरी पार्टियों के लोगों ने ज्वाइन किया है। इस ज्वाइनिंग का जो दौर है वो जारी रहेगा, क्योंकि Rajgarh में अब कौन सा ऑपरेशन चलेगा ये आने वाला समय बताएगा। छिंदवाड़ा में खेला के बाद अब दूसरी जगह खेला करने के लिए मुख्यमंत्री मूव हो गए। लोकसभा चुनाव 29 के मिशन पर वो काम कर रहे हैं। मैंने उनसे बातचीत की थी तो उन्होंने कहा था कि उनके पास सिर्फ एक ही टारगेट है फिलहाल, वो ये 29 लोकसभा सीट जीतना, और इसके लिए वो हर वो मुमकिन कोशिश करते नजर आ रहे हैं। और अब Rajgarh में आज बैक टू बैक उनके कार्यक्रम होना, उसके बाद शाम को पीएम मोदी के रोड शो में शामिल होना। देखिए लोकसभा चुनाव चरम पर पहुंच गया है, क्योंकि बीजेपी के स्टार प्रचारक देखिए सराउंड यानी चौतरफा दौरे करते नजर आ रहे हैं।
प्रमोद, बहुत शुक्रिया आपका इस खबर पर जानकारी के लिए। आप रहिएगा हमारे साथ। तो Rajgarh वो क्षेत्र है, लोकसभा क्षेत्र है जहां पर 25 सालों से कमल खिल रहा है और वहां पर इस बार कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह चुनावी मैदान में हैं और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से तमाम दिग्गजों को उतारा जा रहा है चुनाव प्रचार के लिए। मुख्यमंत्री भी जाएंगे।